नमस्कार दोस्तों, आज हम करेंगे यूपीएससी prelims प्रीवियस पेपर के जो आधुनिक इतिहास है उसके क्वेश्चन जो उन्नीस सौ पचानवे से लेकर 2019 तक आए हैं। और ये आने वाले prelims एग्ज़ाम के लिए चाहे 2022 हो, चाहे 2023 हो या फोर नेक्स्ट ईयर के एग्ज़ाम हो, उनके लिए महत्वपूर्ण होंगे, क्योंकि हिस्ट्री में ज्यों के त्यों रिपीट हो सकते हैं, होते आए हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, सन 1946 में निर्मित अंतरिम सरकार में कार्यपालक परिषद के उपसभापति उपसभापति कौन थे? Jawaharlal Nehru, doctor S Radhakrishnan, C Rag, Rag, C Rajagopalachari और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो इसका राइट आंसर है जवाहरलाल नेहरू, क्योंकि 1946 में भारत आज़ाद नहीं हुआ था, उस टाइम अंतरिम सरकार बनी थी और कार्यपालक परिषद के उपसभापति कौन थे? जवाहरलाल नेहरू बने थे। 1946 में निर्मित अंतरिम सरकार में कार्यपालक और कार्यकारी परिषद के उपसभापति और उपाध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। इस अंतरिम सरकार में सी राजगोपालचारी शिक्षा मंत्री थे और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद खाद्य और कृषि विभाग मंत्रालय दिया गया और डॉक्टर एस राधाकृष्णन इस सर, अंतरिम सरकार में शामिल नहीं थे, क्योंकि ये क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है, निम्नलिखित में से कौन अंतरिम सरकार में शामिल नहीं थे? तो इसका राइट आंसर तब बनेगा डॉक्टर राजा राधा कृष्ण और राजेंद्र प्रसाद को खाद्य और कृषि मंत्रालय दिया गया था और सी राजगोपालचारी को शिक्षा मंत्रालय दिया गया था। और इसके अतिरिक्त जो वल्लभ भाई पटेल है उसको गृह सूचना तथा प्रसारण मंत्रालय मिला और बलदेव सिंह को रक्षा मंत्रालय, अरुणा आसफ अली को रेल मंत्रालय और मुस्लिम लीग के जो लियाकत अली को वित्त मंत्रालय सौंपा गया था। याद रखना आपको हर जो नेता था उसको कौन सा विभाग मिला। अगर दोबारा देखें, बलदेव सिंह को रक्षा मंत्रालय और अरुणा आसफ अली को रेल मंत्रालय और जो मुस्लिम लीग का लियाकत अली था जो बाद में भारत पाकिस्तान का प्रधानमंत्री बना उसको वित्त मंत्रालय दिया गया। हमारा दूसरा क्वेश्चन है, हुगली को बंगाल की खाड़ी में हुगली को बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूटपाट के लिए किसने अड्डा बनाया था? हुगली में, हुगली पश्चिम बंगाल में है और बंगाल की खाड़ी में लूटपाट के लिए किसने अड्डा बनाया? पुर्तगालियों ने, फ्रांसवासियों ने, डेनमार्क डेनमार्क वासियों ने और अंग्रेजों ने। तो इसका राइट आंसर है पुर्तगालियों ने। ये ऑप्शन है पुर्तगालियों ने। पुर्तगालियों ने बंगाल की खाड़ी में हुगली को समुद्री लूटपाट का अड्डा बनाया था। पुर्तगाली गवर्नर नीनो डी कुन्हा, जो पंद्रह सौ उनतीस से पंद्रह सौ अड़तीस तक गवर्नर रहा, ने हुगली में पुर्तगाली बस्तियाँ स्थापित की। भारत के पूर्वी समुद्र पर अपना प्रभाव स्थापित किया। पुर्तगालियों के बढ़ते प्रभाव को समाप्त करने के लिए मुगल सम्राट शाहजहां के शासनकाल में कासिम खां ने उन 1632 में हुगली पर कब्जा किया। आपको दो तीन बात याद रखनी है। नीनो डी कुन्हा पुर्तगाली गवर्नर था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोडी लिपि का प्रयोग किन के लेखों में किया जाता है? मोडी, ऑप्शन ए वाडियार के लेखों में, जमोरिनो के लेखक में लेखों में, होयसल के लेखों में और मराठाओं के लेखों में। तो इसका राइट आंसर है मराठों। जो मराठों ने अपने लेख लिखे उसमें मोडी लिपि का प्रयोग किया गया। मोडी लिपि का प्रयोग मराठों के लेखों में किया जाता था। सामान्यतः शिवाजी एवं पेशवा के दस्तावेजों में इसी लिपि का प्रयोग मिलता है। मोडी लिपि के आविष्कार के संबंध में इतिहासकारों में मतभेद है। कुछ इतिहासकारों के अनुसार मोडी लिपि का आविष्कार यादव राजाओं के एक मंत्री हिमाद्री ने किया, जबकि कुछ इतिहासकार इसके विकास का श्रेय शिवाजी के एक अधिकारी बालाजी भावजी को देते हैं। तो आपको याद रखना है मोडी लिपि किसके द्वारा लिखी लिखी जाती थी? मराठों द्वारा। नेक्स्ट जो हमारा मानचित्र दिया हुआ है इंडिया का, इसमें ये बताना है कि किन का शासन किसमें है। एक, दो, तीन, चार। हमको ये पता है कि सिंधिया ग्वालियर के राजा रहे हैं, होलकर इंदौर के राजा रहे हैं, गायकवाड़ बड़ौदा के राजा रहे हैं और भोसले नागपुर के राजा रहे हैं। और दूसरा हमको ये भी पता है सिंधिया ग्वालियर के राजा रहे हैं, तो हमको ये भी पता है कि ग्वालियर कहाँ पे है। तो ये एक एक जो हमारा का है वो ग्वालियर का है, होलकर इंदौर का है, इंदौर कहाँ? मध्य प्रदेश में। दो इंदौर, गायकवाड़ बड़ौदा में जो कि गुजरात के आसपास है, तो इसका तीन बड़ौदा यानी गायकवाड़ बड़ौदा से, और जो भोसले हैं नागपुर से। चार कहाँ है? महाराष्ट्र में नागपुर भोसले। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बक्सर का युद्ध मीर जाफर विरुद्ध क्लाइव, वांडीवास का युद्ध फ्रांसीसी विरुद्ध ईस्ट इंडिया कंपनी, जलियांवाला बाग युद्ध डलहौजी विरुद्ध मराठे और खेड़ा का युद्ध निजाम विरुद्ध ईस्ट इंडिया कंपनी। देखो हमको पता है कि मीर जाफर तो बक्सर के युद्ध में ना होकर प्लासी के युद्ध में हुआ था, क्योंकि बक्सर के युद्ध में मीर कासिम हुआ है। दूसरा वांडीवास का युद्ध फ्रांस और ब्रिटेन के बीच में है, ये ऑप्शन ठीक है। सही सम्मिलित हमको बताना है कौन सा है जो 1760 में लड़ा गया था। वांडीवास का युद्ध 22 जनवरी 1760 को ईस्ट इंडिया कंपनी और फ्रांसीसियों के बीच लड़ा गया।
इस निर्णायक निर्णायक लड़ाई में आर्यकूट के नेतृत्व में अंग्रेजी सेना ने और काउंट लाली के नेतृत्व में फ्रांसीसी सेना को पराजित किया। आपको ये पूछ सकते हैं कि वांडीवास के युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया? आयरकूट ने किया। और फ्रांसीसी सेना का नेतृत्व किसने किया? काउंट लाली के ने किया था। बक्सर का युद्ध सत्रह में अंग्रेजों और इसके जिसका नेतृत्व हेक्टर मुनरो ने किया था और दूसरी तरफ थे मीर कासिम, शुजाउद्दौला और शाह आलम की संयुक्त सेना के मध्य लड़ा गया। और जलियांवाला बाग कांड हुआ था तेरह अप्रैल 1919 को, जिसमें जन, जनरल डायर ने सभा कर रही निर्दोष जनता पर अंधाधुंध गोली चलाने का आदेश दिया दिया, जिसमें काफी काफ़ी संख्या में निहत्थे लोग मारे गए। और खेड़ा का युद्ध 1707 में हुआ था साहू और ताराबाई के बीच में, जिसमें साहू ने महत्वपूर्ण अधिकारों को अपनी तरफ मिलाकर ताराबाई को, अधिकारियों को अपनी तरफ मिलाकर ताराबाई को पराजित किया था। तो हम देख सकते हैं कि बक्सर युद्ध मीर कासिम और अंग्रेजों के बीच में हुआ था। वांडीवास का वाला ऑप्शन ठीक है। जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ न कि युद्ध। और खेड़ा का युद्ध सत्रह सौ सात में साहू और ताराबाई के बीच में, जिसमें तारा साहू विजित रहा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है छठा, जनजातीय जनजातीय लोगों के संबंध में आदिवासी शब्द का प्रयोग किसने किया? जनजातीय लोगों को आदिवासी किसने पुकारा? महात्मा गांधी ने, ठक्कर बापा ने, ज्योतिबा फुले ने, भीमराव अंबेडकर ने। तो इसका राइट आंसर है ठक्कर बापा ने। जनजातीय लोगों के संबंध में आदिवासी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम ठक्कर बापा ने किया। इनका पूरा नाम अमृतलाल विठल दास ठक्कर था। इन्होंने 1922 में बम्बई में भील सेवा मंडल की स्थापना की। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सातवां, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित कीजिए। सूची एक है बंगाल में फोर्ट विलियम प्रेसिडेंसी का गवर्नर जनरल रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ छिहत्तर के दिन, बंगाल का गवर्नर जनरल अठारह सौ तैंतीस के दिन, भारत का गवर्नर जनरल अठारह सौ अट्ठावन के दिन और गवर्नर जनरल सम्राट का प्रतिनिधित्व 1935 के दिन। सूची दो है Archibald Percival Wavell, Viscount Earl Wavell. दो option James Andrew Brown Ramsay Dalhousie का अर्ल मर्कवीरा। सी तीन ऑप्शन चार्ल्स कार्नवालिस, कार्नवालिस का दूसरा अर्ल और पहला मर्कीवर। देखो ऐसे क्वेश्चन टिपिकल हैं, इनको आप रट नहीं सकते, रटने का फ़ायदा भी नहीं है। ऐसे क्वेश्चन आप स्किप कर सकते हो, लेकिन हम इसका सोल्यूशन पढ़ते हैं।
कार्निवाल्स ने सत्रह सौ छियासी को पद भार संभाला और सत्रह सौ तिरानवे को अपने पद से को त्याग दिया। और कार्निवाल्स, मार्कुएस कार्निवाल्स ने 30 जुलाई 1805 को पद संभाला और 5 अक्टूबर 1805 को अपने पद से त्याग पत्र दे दिया। लॉर्ड माउंटबेटन भारत के आखिरी वायसराय थे। वैसे ये थोड़ा सोल्यूशन था, आप देख सुन सकते हो। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, उसका प्रमुख सिद्धांत था सामाजिक और धार्मिक सुधार। उसने सामाजिक बुराइयों के निराकरण के लिए विधान निर्माण का सहारा लिया और बाल विवाह पर्दा प्रथा के उन्मूलन के लिए अविराम परिश्रम किया। सामाजिक समस्याओं पर राष्ट्रीय स्तर पर विचार विमर्श को प्रोत्साहित करने हेतु उसने भारतीय सामाजिक, भारतीय राष्ट्रीय सामाजिक सम्मेलन का उद्घाटन किया, जिसके अधिवेशन बहुत वर्षों तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के साथ होते रहे। इस उदाहरण में समेकित व्यक्ति हैं ईश्वर चंद्र विद्यासागर, बेहर राम जी मालाबारी, महादेव गोविंद रानाडे और भीमराव अंबेडकर। आठ का सी महादेव गोविंद रानाडे इसका राइट आंसर है। महादेव गोविंद रानाडे महाराष्ट्र के समाज सुधारक थे। इन्हें महाराष्ट्र का सुकरात कहा जाता है। और प्रार्थना सभा, प्रार्थना प्रार्थना समाज को प्रसिद्धि दिलाने का श्रेय रानाडे को ही दिया जाता है। इन्होंने तत्कालीन सामाजिक बुराइयों के विरुद्ध आवाज़ उठाई और बाल विवाह, पर्दा प्रथा, बहुविवाह, जाति पाति का विरोध किया। इन्होंने स्त्री शिक्षा व विधवा विवाह को प्रोत्साहित किया और रानाडे ने अठारह सौ चौरासी में शिक्षा के प्रसार के लिए पुणे में दक्कन एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना की, क्योंकि ये क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है, दक्कन एजुकेशन सोसाइटी के संस्थापक कौन है? महादेव गोविंद रानाडे। और विधवाओं के पुनर्विवाह के लिए अठारह सौ इक्यानवे में विडो रीमैरिज एसोसिएशन की स्थापना की। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the marvel of the century, the wonder of the world, living photographic pictures in life size reproduction by Messrs Lumiere brother cinematography, a few exhibition will given at the Welton hotel tonight. अगस्त के टाइम्स ऑफ इंडिया में सात अगस्त को छपा था। इसका राइट आंसर है उन्नीस सौ इकतीस, उन्नीस सौ उनतीस, उन्नीस सौ इक्कीस और उन्नीस सौ अठारह सौ छियानवे को। तो इसका राइट आंसर है अठारह सौ छियानवे को। सात अगस्त अठारह सौ छियानवे को टाइम्स ऑफ इंडिया में भारतीय सिनेमा का प्रथम विज्ञापन आया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रथम यूरोपियन व्यक्ति था जिसने भू क्षेत्र अर्जित करने के उद्देश्य से भारतीय राजाओं के झगड़ों में भाग लेने की नीति आरंभ की? Clive, Dupleix, Albuquerque, Warren Hastings. Dupleix ऐसा व्यक्ति था डुप्ले, इसका राइट आंसर है डुप्ले। फ्रांसीसी गवर्नर रहा डुप्ले प्रथम यूरोपियन व्यक्ति था जिसने भू क्षेत्र अर्जित करने के उद्देश्य से भारतीय शासकों के आपसी झगड़ों में भाग लेने की नीति आरंभ की। इस प्रकार उसने एक के विरुद्ध दूसरे का साथ देकर मुद्रा, व्यापार और अन्य लाभ प्राप्त किए। डुप्ले के इस असाधारण कूटनीति और दूरदर्शिता के फलस्वरूप अंतोगत्वा यूरोपीय लोग अंग्रेज भारत को विजित करने में सफल हुए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदू भारतीय शिक्षा के निम्नलिखित युगांतरकारी चरणों पर ध्यान दीजिए। <coughs> Hindu college Calcutta Calcutta college, Calcutta विश्वविद्यालय, एडम की रिपोर्ट और वुड का डिस्पैच। इसको कालक्रम के अनुसार सजाना है। हमको पता है कि वुड डिस्पैच उन्नीस सौ चौवन में आया था और हिंदू कलकत्ता कॉलेज की स्थापना अठारह सौ सत्रह में हुई थी। डेविड हेयर और राजा राम मोहन राय द्वारा स्थापित किया गया था अठारह सौ सत्रह में और ये पश्चिमी शिक्षा देने का यह प्रथम कॉलेज था। इसमें अंग्रेजी, बंगाली नीति शास्त्र, व्याकरण, इतिहास, भूगोल, ज्योतिष, गणित की शिक्षा भी दी जाती थी। और कलकत्ता विश्वविद्यालय की स्थापना अठारह सौ अट्ठावन में लंदन विश्वविद्यालय के आधार पर की थी। और एडम की रिपोर्ट 1935 में आई थी, विलियम बेंटिंक के समय में, सॉरी अठारह सौ पैंतीस में आई थी विलियम बेंटिंक के समय। और इसमें क्वेश्चन बन सकता है, एडम की रिपोर्ट किससे संबंधित है? शिक्षा से संबंधित है। और वुड का डिस्पैच आया था उन्नीस सौ चौवन में। इसको चार्ल्स वुड ने भारतीय शिक्षा पर एक व्यापक योजना प्रस्तुत की। सौ अनुच्छेदों वाले इस प्रस्ताव में शिक्षा के उद्देश्य, माध्यम, सुधारों आदि पर विचार किया गया। इसे भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कह सक कहा जाता है। इस प्रकार आप देख सकते हैं हिंदू कॉलेज अठारह सौ सत्रह में, कलकत्ता विश्वविद्यालय अठारह सौ अट्ठावन में, एडम की रिपोर्ट अठारह सौ पैंतीस में और वुड का डिस्पैच उन्नीस उन्नीस सौ अठारह सौ चौवन में। इसे आप इसको कालक्रम में सजा सकते हैं। सबसे मेन बिंदु आपको डेट याद रखनी होगी, आने वाले टाइम में भी इसको रिपीट किया जा सकता है। कल कलकत्ता विश्वविद्यालय अठारह सौ अट्ठावन में, हिंदू कॉलेज अठारह सौ सत्रह में, एडम की रिपोर्ट अठारह सौ पैंतीस में और वुड का डिस्पैच उन्नीस अठारह सौ चौवन में। निम्नलिखित में ये उन्नीस सौ चौवन गलत लिखा हुआ है, इसकी अठारह सौ चौवन आप कर सकते हो। निम्नलिखित में से कौन सा उन्नीसवीं सदी के उत्तरार्ध में लिखा हुआ महत्वपूर्ण उपन्यास है? रस्त गुप्तार, जो कि दादा भाई नौरोजी ने लिखा था, दुर्गेश नंदिनी, महारथ और निबंध माला। तो इसका राइट आंसर है दुर्गेश नंदिनी। दुर्गेश नंदिनी उत्तरार्ध में बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा लिखा गया उपन्यास है, ये इंपॉर्टेंट है। दुर्गेश नंदिनी बंकिम चंद्र जी चटर्जी द्वारा लिखा गया था। ऐतिहासिक उपन्यास है जो उड़ीसा युद्ध की पृष्ठभूमि पर आधारित है। दुर्गेश दुर्गेश नंदिनी जो कि किसके द्वारा लिखा गया है? ये लिखा गया है बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा। और किस, इसकी विषय वस्तु क्या है? उड़ीसा युद्ध के बारे में बताना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठगों के दमन में निम्नलिखित में से कौन संबंध था?
इसका राइट आंसर है, इसके ऑप्शन देखिए पहले general Henry Prendergast, B captain Sleeman, C Alexander Burnes Peter button Pemberton और डी कैप्टन रॉबर्ट। हमको पता है कि इसका कैप्टन सलीमन ने ठगों की प्रथा का दमन किया था। कैप्टन सलीमन को लॉर्ड विलियम बेंटिंक के काल में रहा, इसने ठगों के दमन के लिए नियुक्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, वुड का एजुकेशन डिस्पैच दे रिपीट हो गया अठारह सौ चौवन में, मैकाले का मिंट ऑफ एजुकेशन 1835 में, और पहले क्या था 1835 में हम देखते हैं एडम की रिपोर्ट भी 1835 में आई थी और मैकाले का भी 1835 में आया था। और दिस सर्जेंट एजुकेशन रिपोर्ट 1944 में और इंडियन एजुकेशन हंटर कमीशन ये कब आया अठारह सौ बयासी में। हमको पता है कि वुड डिस्पैच अठारह सौ चौवन में, जिसको अंग्रेजी भाषा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है, और शिक्षक का मैकाले मिंट कहा जाता है 1835 में आया, और सोर्जेंट रिपोर्ट आई 1944 में, और इंडियन एजुकेशन यानी हंटर कमीशन अठारह सौ बयासी में। इसके अनुसार आप देख सकते हैं हंटर अठारह सौ बयासी में, सोर्जेंट एजुकेशन रिपोर्ट 1944 में, मैकाले 1835 में, वुड का एजुकेशन रिपोर्ट अठारह सौ चौवन में। नेक्स्ट मिलान करना है, मोपला विद्रोह है, ये 1921 में आया था जो कि केरल में रहा है। पाबना विद्रोह है, पाबना विद्रोह है बंगाल में रहा है। एक्का विद्रोह है अवध में, और बिरसा मुंडा विद्रोह है बिहार में। अगर आप देखेंगे मोपला विद्रोह है केरल के मालाबार क्षेत्र में हुआ था 1921 में, और इसके प्रमुख नेता हैं अली मुसलियार। आपको ये भी याद रखना है, फैक्चुअल है। मोपला विद्रोह का प्रमुख नेता अली मुसलियार, और कहाँ पे हुआ है? केरल के मालाबार में। और पाबना विद्रोह है पश्चिमी बंगाल के पाबना जिले में, जो कि 1870 के दशक में हुआ था। और मोपला विद्रोह है 1921 में, जो कि हिंदू जमींदार और मुसलमान जो कृषक उनके बीच में हुआ। इसके जो पाबना विद्रोह है इसके नेता कौन है? ईशान चंद्र राय, केशव केशव चंद्र राम और शंभू पाल। तीसरा हमारा एक आंदोलन था। एक आंदोलन हमको पता है कि अवध में 1921-1922 में लड़ा गया। इसके प्रमुख क्षेत्र हैं हरदोई, बहराइच, सुल्तानपुर, बाराबंकी, सीतापुर। प्रमुख नेता है मदार पासी और सहरेब। और तीसरा चौथा आंदोलन हमारा बिरसा मुंडा, ये बिहार में झारखंड का एक छोटा नागपुर का क्षेत्र है अठारह सौ निन्यानवे में, और प्रमुख नेता है बिरसा मुंडा। आपको याद रखना, दोबारा रिपीट कर सकते हो। मोपला विद्रोह के नेता कौन है? अली मुसलियार। पाबना विद्रोह के नेता कौन है? ईशान चंद्र राय, केसर केशव चंद्र राम, शंभू पाल। और एक का एक का आंदोलन के नेता कौन है? मदर पासी और सहरेब। और बिरसा मुंडा के आपको पता ही है, बिरसा मुंडा ही है। ठीक है, आपको याद रखना है। हमारा सोलहवां क्वेश्चन है, भारत में शिक्षित मध्यम वर्ग ने अठारह के विद्रोह का विरोध किया, अठारह के विद्रोह का समर्थन किया, अठारह के विद्रोह में तटस्थता बनाए रखी और देशी शासकों के विरुद्ध युद्ध किया। तो इसका राइट आंसर है, इसने अठारह के विद्रोह में तटस्थता बनाए रखी, अपने आप को दूर रखा, ना ही विरोध किया, ना ही समर्थन किया। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रहवां, अवनींद्र नाथ टैगोर के बनाए चित्रों को वर्गीकृत कीजिए। अवनींद्र नाथ टैगोर के बनाए चित्रों को वर्गीकृत कीजिए, किया गया है यथार्थवादी, समाजवादी, पुनर्जीवनवादी और प्रभाववादी। तो इसका राइट आंसर है सी, पुनर्जीवनवादी। अवनींद्रनाथ टैगोर पुनर्जीवन आंदोलन के नेता थे। ये बंगाल के आधुनिक चित्रकार रहे हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है अठारहवां, ब्रिटिश शासन के दौरान भारत में उद्योगों का कोई स्वतंत्र विकास न हुआ, इसका क्या कारण था? उद्योगों का अभाव, विदेशी पूंजी की कमी, प्राकृतिक संसाधनों की कमी, धनिक वर्ग द्वारा भू संपत्ति में निवेश करने को तरजीह न दिया जाना। तो इसका राइट आंसर है ए, उद्योगों का विकास। ब्रिटिश शासन के दौरान भारत में उद्योगों का कोई स्वतंत्र विकास नहीं हुआ, इसका कारण भारी उद्योगों का अभाव था। भारत की लूट के जरिए जहां ब्रिटेन में औद्योगिक क्रांति के लिए आवश्यक पूंजी का संचय हुआ, वहीं भारतीय कुटीर उद्योगों को हतोत्साहित किया गया। अंग्रेजी शासन के चलते देसी रजवाड़े समाप्त हो गए, जो इस उद्योग के सबसे बड़े खरीदार थे और संरक्षक भी थे। अपने उद्योग हेतु कच्चे माल की आवश्यकता के कारण ब्रिटेन की आर्थिक नीति भारत को कृषि प्रधान बनाए रखने की रही है, रही थी। हमारा उन्नीसवां क्वेश्चन है, भारत में बनने वाली सर्वप्रथम कथा फिल्म टोकी थी, कौन सी थी जो बोलती फिल्म है? हातिम मताई, आलम आरा, पुंडलिक और राजा हरिश्चंद्र। तो हमारी आलम आरा फिल्म पहली बोलती फिल्म थी, तो राइट आंसर इसका बी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है बीसवां, अफगानिस्तान के प्रति एक जोश भरी फॉरवर्ड नीति का अनुसरण करने वाला गवर्नर कौन था? मिंटो, डफरिन, एल्गिन और लीटन। तो राइट आंसर है डी, लीटन। लीटन ने अफगानिस्तान के लिए एक फॉरवर्ड नीति का अनुसरण किया। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है इक्कीसवां, उस समय जब नेपोलियन की शक्ति के सामने यूरोप में साम्राज्य धराशायी हो रहे थे, नीचे लिखे गवर्नर जनरल में से किस एक ने भारत में ब्रिटिश पताका फहराए रखी थी? Warren Hastings, Lord Cornwallis, Lord Wellesley, Lord Hastings. तो इसका राइट आंसर है डी, लॉर्ड हेस्टिंग्स, जो कि इसका शासनकाल 1813 से 1823 तक रहा। और हमने ऊपर वाले क्वेश्चन का आंसर था लिटन, जिसने अफगानिस्तान के लिए फॉरवर्ड नीति बनाई, उसका कार्यकाल था अठारह से अठारह जिसके टाइम में ही वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आया था।
और जो नेपोलियन ने यूरोप में अपना पताका फहराया था, उस टाइम भारत में किसने ब्रिटिश पताका फहरा रखी थी? लॉर्ड हेस्टिंग्स ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? नील दर्पण नील की खेती करने वाले किसानों के शोषण पर आधारित नाटक है। पहला कथन सही है। दूसरा, घासीराम कोतवाल नामक नाटक के लेखक का नाम विजय तेंदुलकर था, ये भी सही है। और तीसरा है सी, नवीन चंद्र दास लिखित नाटक नवाब बंगाल के अकाल पर आधारित है, ये गलत है, क्योंकि घासीराम कोतवाल एक मराठी नाटक, घासी घासीराम कोतवाल एक मराठी नाटक है जिसके लेखक विजय तेंदुलकर हैं। और नील दर्पण नील दर्पण नहीं, और डी ऑप्शन है उर्दू रंगमंच और फारसी थिएटर पर बहुत अधिक आधारित हुआ करता था, ये सही ऑप्शन है। तो हमारा सी ऑप्शन गलत है, नवीन चंद्र दास।